हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि कैसे आप किसी भी ट्रेन में seat availability चेक कर सकते हैं कि इस डेट को कितनी सीट इस ट्रेन में Available है और Waiting list कितना है, ये सब कुछ चेक कर सकते हैं। और साथ ही उसकी प्रोबेबिलिटी भी चेक कर सकते हैं कि कितना परसेंटेज चांस है कि वो सीट कंफर्म आपकी हो जाएगी। वैसे तो इस चीज़ को आप irctc application में भी चेक कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको irctc में आईडी होने की ज़रूरत पड़ेगी। आपकी आईडी irctc में होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पे एक ऐसे ऐप के बारे में बताऊंगा जिसमें आपको irctc की आईडी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके लिए आपको सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर में चले जाना है और वहाँ पे टाइप करना है ट्रेनमैन। ट्रेनमैन टाइप करते ही इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है और यहाँ पे ध्यान रहे आपको इसका आइकन भी नोट कर लेना है, सेम यही एप्लीकेशन होना चाहिए। इंस्टॉल करने के बाद इसको आपने ओपन कर लेना है। यहाँ पे ओपन होते ही अपना मोबाइल नंबर डाल के इसमें गेट ओटीपी करके आपको इसमें लॉगिन कर देना है। गेट ओटीपी करके अभी थोड़ी देर बाद मेरे इसमें एक ओटीपी आ जाएगा। यहाँ पे अभी मैंने ये ओटीपी इसमें वेरीफाई कर लिया है, ऑटोमेटिकली ये अभी वेरीफाई हो चुका है। यहाँ पे अभी इसका होम पेज कुछ इस टाइप से दिखाई पड़ रहा है। यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए मैं दिल्ली से मुंबई की कोई ट्रेन देखना चाहता हूँ तो यहाँ पे फ्रॉम स्टेशन में वो जगह डालूंगा कि जहाँ से मेरे को चेक करना है। एग्जाम्पल के लिए मुझे दिल्ली से मुंबई जाना है तो यहाँ पे फ्रॉम स्टेशन में मैं दिल्ली डाल लूँगा। जैसे दिल्ली डालते ही कई सारे दिल्ली में जितने भी रेलवे के स्टेशन हैं वहाँ पे ये दिखाई देने लगेंगे। यहाँ पे मैं कोई भी स्टेशन एक सेलेक्ट कर लूँगा। यहाँ पे मैंने हज़रत निज़ामुद्दीन सेलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पे मैंने अपनी डेस्टिनेशन डालनी है कि कहाँ तक मुझे ये जाना है। जैसे मुझे मुंबई जाना है तो यहाँ पे मैं मुंबई डाल दूंगा। यहाँ पे मैं सी एस एम टी इसमें सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे अभी आपको सभी मुंबई में जितने भी स्टेशन हैं सभी यहाँ पे दिखाई पड़ रहे हैं। तो यहाँ पे मैं C S M T select कर लेता हूँ और वो डेट मैं यहाँ पे नीचे पे सेलेक्ट कर लूँगा जिस डेट को मुझे जर्नी करनी है। यहाँ पे मैं एक एग्जांपल के लिए एक डेट ले ले रहा हूँ। तो इसके बाद आपको बुक Train ticket में सीधे क्लिक कर देना है। यहाँ पे बुक Train ticket में क्लिक करते ही यहाँ पे जैसे मैंने 23 फरवरी इसमें सेलेक्ट किया था तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जितनी भी ट्रेन है दिल्ली से मुंबई की तरफ जाती हैं 23 फरवरी को, वो यहाँ पे दिखाई देने लगेंगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके नीचे वन एसी स्लीपर, थोड़ा सा आप लेफ्ट की तरफ स्क्रॉल करते हैं तो सभी चीज़ें, तो यहाँ पे sleeper, first AC, third AC और थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं तो टू एसी, सभी टाइप के कोच दिखाई देने लगता है कि आप किस कोच में जर्नी करना चाहते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर मुझे 23 फरवरी थर्सडे को यहाँ पे स्लीपर कोच में इसका स्टेटस देखना है कि कितनी सीट Available है, तो यहाँ पे टैप टू रिफ्रेश वाले में मैं जस्ट क्लिक कर दूंगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर पे इसका प्राइस भी दिखाई दे रहा है कि इतने रुपए की ये टिकट दिल्ली से मुंबई के बीच में है। तो जैसे ही मैंने रिफ्रेश वाले ऑप्शन पे क्लिक किया तो यहाँ पे Waiting list थ्री दिखा रहा है। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं इस एप्लीकेशन की खास बात यह है कि यहाँ पे प्रोबेबिलिटी भी दिखाता है कि 91% चांसेस ये हैं कि ये कंफर्म सीट हो जाएगी। ऐसा आप irctc ऐप में नहीं देख सकते हैं, उसकी प्रोबेबिलिटी irctc ऐप में नहीं देख सकते हैं। यहाँ पे अगर मैंने थ्री एसी में इसकी टिकट की seat availability चेक करनी है तो इसमें मैं टिक कर दूंगा या इसमें रिफ्रेश वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसमें थ्री एसी में Available दिखा रहा है कि 50 सीटें अभी Available हैं और इसका प्राइस भी यहाँ पे दिखा रहा है। इस टाइप से आप कई सारी ट्रेनें जो भी उस डेट को दिल्ली से मुंबई के बीच में चलती हैं उनको यहाँ पे सर्च कर सकते हैं और उनकी seat availability भी इसमें चेक कर सकते हैं। साथ ही इसमें प्रोबेबिलिटी भी चेक हो जाती है कि कितने परसेंटेज इसमें कंफर्म होने के चांसेज हैं। लेकिन ऐसा प्रोबेबिलिटी आपको irctc एप्लीकेशन में देखने के लिए नहीं मिलती है। तो दोस्तों इस तरह से आप seatavailability विद कंफर्मेशन की प्रोबेबिलिटी चेक कर सकते हैं। धन्यवाद।